हेलो फ्रेंज वेलकम टो अबर चेनल आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको कोई सूट या कोई कपड़ा कहीं से फट जाए या गलती से उसमें कट लग जाए तो उसे आप किस तरह रिपैर कर सकते ही वो भी बिना सुई धागे के नॉर्मली जब हम सुई धागे से इसे रफो करते हैं तो ये और भी खराब और विजिबल दिखता है तो आज इस वीडियो में मैं आपको एक स्मार्ट ट्रिक बताऊंगी जिससे आप बिना रफो कि ये किसी भी फटे कपड़े को रिपैर कर सकते हैं फिनिशिंग के साथ यह तक मेंने निचे डिस्क्रिप्ect में दिए हैं वहां से क्लिक करके आप देख सकते हैं तो अब हम क्या करेंगे जितने भी हमारा फैब्रिक में कर ते उससे थोड़ी से एक-ट्टी ने कर दो अब इस टेप से थोड़ी सी चोड़ी एक by?」 कर करेंगे अब जो भी हमारा फैब्रिक जहां से फटा है वहां से हम जो भी एक्ष्ट्रा धागे हैं उसे पहले कट कर लेंगे इस तरह और अब यहां से हम इसे एक बार अच्छे से प्रेस करेंगे और अब जो भी फैब्रिक में कट है उसे बंद करेंगे तो अच्छे से इस गेप को ब प्रेस करेंगे तो इसे अच्छे से 30 सेकेंड तक हम प्रेस करेंगे प्रेस करने से ये रिविल सिविल टेप अंदर मेल्ट हो जाएगी और मेल्ट होके ये हमारे फैब्रिक को मजबूती से चिपका देगी तो अच्छे से इसे दबा कर हम प्रेस करेंगे तो इस तरह देखिए मैंने इसे अच्छे से प्रेस कर लिया है और साइड में जो ये पट्टी थोड़ी एक्ष्टा लगरी मुझे तो इसे में कट कर लूँगी अब मैं आपको इसे सिधा करके दिखाती हूँ तो ये पट्टी हमने फैब्रिक की रॉंग साइट में लगाई है तो देखिए अब इसे सिधा करते हैं तो देखिए जो हमारा कट था वो बिल्कुल इन्विजिबल हो गया है कहीं पर पता नहीं चल रहा है कहां पर था हमारा कट फिनिशिंग से ये कवर हुआ है तो ये मैंने आपको प्लैन फैब्रिक पताया है अगर आप प्रिंटेट फैब्रिक पे इस टेप का यूज करते हैं तो बिल्कुल भी नोटिस नहीं होगा कि हमने कहीं पर टेप लगाई है और दीखे कितना भी आप इसे खीच ले तो भी ये कपड़ा खीचेगा नहीं ये कट हमारा ओपन नहीं होगा इतनी मजबूती से ये कपड़ा चिपक गया है दीखे मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ हमारा कट बिल्कुल ओपन नहीं हुआ है देखिए आप कितना भी से खीच ले तो भी यह नहीं खुलेगा तो यह है इस टेप का कमाल I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी Thank you for watching